हेलो students, आज मैं सॉल्व करूंगा क्लास टेन के Trigonometry के लिए एक्सरसाइज 8.4 क्वेश्चन 5 का नाइन्थ पार्ट। क्वेश्चन है proof that cosec A minus sine A into sec A minus cos A equals to one by tan A plus cot A. इसमें हम देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि एल एच एस में कॉसेक और कॉस के टर्म में है, तो इसको हम क्या करेंगे, साइन और कॉस के चेंज में करेंगे, तभी मेरा टैन और कॉट में आएगा। इसलिए कि टैन होता है साइन बाई कॉस, कॉट होता है कॉस बाई साइन। इसलिए इसको क्या करेंगे, जो भी कॉसेक है सेक है, इसको साइन और कॉस के फॉर्म में चेंज कर देंगे, तो पॉसिबिलिटी है बन जाने का, ऐसा ही करेंगे। अब देखिए L H S is equal to cosec के जगह पर लिख सकते हैं one by sine A minus sine A, ऐसे ही रहने देंगे। फिर लिख देंगे one by cos A minus cos A, ऐसे ही रहने देंगे, कोई दिक्कत नहीं इसमें। अब इसको जैसे एलसीएम करके फ्रैक्शन का सिंप्लीफिकेशन करते हैं, ऐसे ही साइन ए हो गया, यहाँ हो गया वन का वन हो जाएगा, यहाँ माइनस वन है तो वन से साइन ए में डिवाइड होगा, साइन ए होगा, साइन ए को साइन ए से मल्टीप्लाई होगा, साइन स्क्वायर ए हो जाएगा, तो यहाँ लिख देंगे साइन स्क्वायर ए, ऐसे ही हो जाएगा, कॉस ए हो गया नीचे में, यहाँ हो जाएगा one minus cos square A. ठीक है, अब देखते हैं आइडेंटिटी से क्या देखते हैं, one minus sine square A होता है कॉस स्क्वायर ए के बराबर, और ये हो जाएगा वन माइनस कॉस बाई क्या हो जाएगा साइन ए, ये हो जाएगा one minus cos square A होता है साइन स्क्वायर ए, ये हो जाएगा कॉस ए नीचे, साइन स्क्वायर ए से साइन से कट जाएगा, यहाँ स्क्वायर है यहाँ सिंगल है, इसलिए यहाँ हो जाएगा साइन ए, ऐसे ही यहाँ वन हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा कॉस ए, राइट। अब ये हो गया cos A into sine A. अब हम देखते हैं क्या टर्म लाना है हमको टैन और कॉट में, इसीलिए इसको डिवाइड करना पड़ेगा किसी चीज़ से जिसका इससे वैल्यू भी इसका चेंज नहीं करे और कॉस और साइन के फॉर्म में भी आ जाए। तो ऐसा एक ही आइडेंटिटी है हमारे पास, क्या है, sine square A plus cos square A is equal to one होता है, और वन को किसी भी चीज़ से डिवाइड करते हैं तो उसका वैल्यू न्यूमरेटर का बदलता नहीं है, इसीलिए इसके जगह पर वन लिखने के बजाय हम लिख देंगे sine square A plus cos square A. ठीक है, ये वन हो गया, इससे इसका वैल्यू चेंज नहीं किया, लेकिन फिर भी मेरा आंसर नहीं आया, तो इसलिए क्या करेंगे, आंसर हमको वन लाना है तो वन लाने के लिए इसी को इसी चीज़ से मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे तभी आएगा, सेम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर होगा तभी हमारा वन वैल्यू आएगा, इसलिए इसी से हम इसको डिवाइड कर देंगे ऊपर और नीचे। तो अब क्या हो जाएगा, divide Numerator and denominator, numerator and denominator by sine A and cos A, sine A into cos A से दोनों को डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो अब कर देखते हैं। अब ये है cos A into sine A by sine A into cos A, फिर इसको भी डिवाइड करना है तो sine square A plus cos square A, इसको भी डिवाइड कर देंगे sine A into cos A से, ठीक है। ये कट गया, cos A cos A sine A sine A cut गया, ऊपर वन हो गया, तो इसको लिख देंगे one by sine square A plus cos square A, ठीक है। बाई में है मेरा sine A plus sorry sine A into cos A, ठीक है। अब वन मेरा आ गया। अब इसको देखना है तो इसको क्या करेंगे, ये साइन स्क्वायर ए को इससे डिवाइड है, फिर इसको भी इसी से डिवाइड है, इसलिए अलग कर देंगे, स्प्लिट कर देंगे। तो इसको हम लिख सकते हैं one by sine square A by sine A into cos A, plus है तो प्लस डाल देंगे, इसको लिखेंगे cos square A sine A into cos A, ठीक है। इसको स्प्लिट कर दिया, इससे इसको दोनों को डिवाइड किया, इसको इससे दोनों से डिवाइड कर दिया। अब ये साइन से कट जाएगा, ये क्या हो जाएगा, साइन हो गया, साइन ए हो गया। अब कॉस से कट गया तो ये हो गया कॉस ए। अब ये बराबर क्या हो गया, one by sine A by cos A, plus है प्लस डाल दिया, cos A by sine A बराबर क्या हो गया, one by sine A cos A tan A plus cos A by sine A cot A. ये हो गया आर एच एस, ये मेरा प्रूव्ड हो गया, ठीक है। ये one by sine A by cos A तो वन का वन डाल दिया, sine A by cos A का हो गया tan A, cos A by sine A का हो गया टेन ए, मेरा ये प्रूव्ड हो गया। अब देखता हूँ इसके बाद का क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा One plus tan square A by one plus cot square A equal to one minus tan A by one minus cot A का whole square equal to tan square A. इसमें इसको इससे करना है, इसको इससे करना है, लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, इसको भी इसके बराबर कर देंगे बराबर, और इसको भी इसके बराबर कर एल एच एस को भी कर देंगे टेन स्क्वायर ए के बराबर, आर एच एस को भी कर देंगे टेन स्क्वायर ए के बराबर। इसलिए कि बड़े एक्सप्रेशन को छोटा में चेंज करना आसान है, छोटे को बड़े में चेंज करना बहुत मुश्किल होता है। अब देखें पहले हम क्या देखते हैं, एल एच एस ये है one plus tan square A by one plus cot square A. One plus tan square A identity होता है, क्या होता है, ये हो जाएगा sec square A by cosec square A. One plus cot square A होता है कोसेक स्क्वायर ए। अब ये हो जाएगा सेक स्क्वायर ए को क्या कर देंगे, सेक किसका उल्टा होता है कॉस का, तो one by cos square A by क्या कर देंगे one by sine square A, ठीक है। ये हो जाएगा one by cos square A into sine reciprocal हो जाएगा डिवाइड पर, तो ये हो जाएगा sine square A by one, ये हो गया मेरा sine square A by cos square A बराबर टेन स्क्वायर ए। ये एक प्रूफ हो गया, ठीक है। अब फिर देखता हूँ आर एच एस को। आर एच एस है one minus tan A by one minus cot A का होल स्क्वायर, ये है। तो इसको हम क्या करते हैं, इसको भी चेंज कर लेते हैं, one minus sine A by cos A by का sine one minus cos A by sine A. Tan और कॉट को sine A cos A cos A sine A में चेंज कर दिया, इसका होल स्क्वायर हो गया। अब ये हो गया। अब इसको क्या करेंगे, जैसे फ्रैक्शन का करते हैं, कॉस ए डालेंगे यहाँ पर, तो यहाँ हो जाएगा कॉस ए, कॉस ए से कॉस ए कैंसिल हो गया तो बच गया साइन ए। फिर नीचे डालेंगे साइन ए, तो यहाँ हो जाएगा साइन ए, अब माइनस हो जाएगा, साइन से साइन कट गया तो कॉस ए। अब इसको होल स्क्वायर कर देंगे, ठीक है। अब इसका होल स्क्वायर करते हैं तो कितना हो जाता है, इसका ए माइनस बी का होल स्क्वायर करते हैं तो कितना हो जाता है, A square plus B square minus two A B. तो इसी आधार पर इसको कर देंगे, इसका हो जाएगा cos square A plus sine square A minus two into sine A into cos A, ठीक है, बाई कॉस ए।
फिर ये इसका भी स्क्वायर होगा, इसका इसका स्क्वायर ये हो गया, कॉस ए का स्क्वायर कॉस स्क्वायर ए हो गया। अब फिर डिवाइड कर देते हैं, अब साइन ए का हो जाएगा sine square A into plus cos A square plus B square minus two into sine A into cos A, और यहाँ नीचे है साइन ए, उसका स्क्वायर हो जाएगा साइन स्क्वायर ए। ठीक है, अब इसको क्या करेंगे, ये इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा मल्टीप्लाई होकर के, तो ये हो जाएगा आपको कॉस स्क्वायर ए, इसके जगह पर हम लिख देते हैं, इसके जगह पर वन लिख सकते हैं इसके बराबर। ठीक है, इसके बराबर छोटा करने के लिए इसके बराबर भी हम क्या लिख सकते हैं, इक्वल टू वन लिख सकते हैं। तो इसको लिख दें one minus two sine A into cos A by cos square A, और ये उल्टा हो जाएगा तो यहाँ चला जाएगा साइन स्क्वायर ए बाई ये वन हो गया यहाँ तक, one minus two sine A into cos A. ठीक है, one minus sine A cos A ये कैंसिल हो गया, इससे बच गया sine square A by cos square A, ये बराबर हो गया टेन स्क्वायर ए। इसलिए एल एच एस भी, एल एच एस भी टेन स्क्वायर ए के बराबर हो गया, आर एच एस भी टेन ए के बराबर हो गया, ये प्रूफ्ड हो गया। ठीक है, इन सब क्वेश्चन में देखता हूँ कि ये सब क्वेश्चन हमेशा अल्टरनेट एक दो तीन साल पर रिपीट होता है, इसलिए इस क्वेश्चन को ध्यान दें। और जहाँ जहाँ ट्विस्ट है, जहाँ जहाँ हमको आइडेंटिटी लगाना है, अल्जेब्रिक आइडेंटिटी, ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी, उसको प्रॉपर हम उसको प्लेस करेंगे तभी ये सब सवाल बन पाएगा। ध्यान से देखेंगे, अगर एक बार में ना हो तो फिर इसको फिर दोबारा इसी वीडियो को फिर दोबारा देखेंगे तो अच्छा रहेगा कंप्लीट होने के लिए। अगर मेरा ये सेशन ठीक लगा हो तो इसको लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें। Thank.